नमस्कार मित्रों, मैं हिमांशु वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel polytechnic classes में। मित्रों, आज मैं आपको थर्ड लेक्चर पढ़ाऊंगा Irrigation Engineering का चैप्टर नंबर एक का। मित्रों, अभी तक मैंने Irrigation के दो लेक्चर पढ़ाए हैं। आज मैं थर्ड लेक्चर में चैप्टर नंबर वन आपको कंप्लीट करा दूंगा। मुझे आशा है आपने पिछले दोनों वीडियो बहुत अच्छे से देखे होंगे। अगर आपने पिछले दो वीडियो बहुत अच्छे से नहीं देख पाए हैं, उसमें से कुछ छूट गया है आपका, तो प्लीज़ आप वह पहले जाकर वह दोनों वीडियो बहुत अच्छे से देख लीजिए और उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए, जिससे आपका एक क्रमबद्ध तरीके से आप जो सिस्टम है वह चलता रहे, Irrigation का जो प्रॉपर तरीका है पढ़ने का वह बरकरार रहे, बना रहे। अगर आपका छूट गया है तो इस वीडियो को पॉज कीजिए और प्रीवियस दो वीडियो हैं उनको बहुत अच्छे से पहले देख लीजिए और फिर आप यूट्यूब पे चूँकि किसी भी टाइम देख सकते हैं तो उसके बाद फिर इस वीडियो को आप देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन आप प्रेस कर दीजिए, जिससे आपका जब भी वीडियो डाला जाए Irrigation से रिलेटेड या हमारे अन्य फैकल्टी से रिलेटेड तो वह आप तक पहुंच जाए। और आपके जो मित्र मैकेनिकल में या इलेक्ट्रिकल में या civil में भी हैं तो उन तक यह चैनल को पहुंचाने का प्रयास करें। मित्रों, आ, मैं आप जैसा जानते हैं कि हर पेपर के बाद में, हर लेक्चर के बाद में आपको क्वेश्चन देता हूं, तीन क्वेश्चन देता हूं आपके असाइनमेंट के टाइप में लिखने वाले, जिससे आपका एग्ज़ाम में आपको, क्योंकि एग्ज़ाम में उसी तरीके से लिखना होता है, तो उस पर आपके जो प्रैक्टिस है वो बरकरार रहे, बनी रहे। और तीन आपको ऑप्शनल क्वेश्चन देता हूं, जिससे कंपटीशन में अगर आप थोड़ा सा उसके प्रति रुचि आपकी बनी रहे, और प्लस जो आप लेक्चर ले रहे हैं उसको आपने कितना रिटेन किया है यह भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उन तीन क्वेश्चंस के आप जवाब ज़रूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, है ना। वीडियो स्किप करके नहीं देखिए, बहुत फास्ट करके नहीं देखिए, आप लगातार थोड़ी देर बैठ के आराम से वीडियो को देखिए, लेक्चर को सुनिए। और जब भी लेक्चर आप देखें, चाहे मेरा हो या किसी और से आप पढ़ रहे हो, चाहे जिससे आप पढ़ रहे हो, हमेशा नोट्स तो आपको मिलेंगे, प्रोवाइड किए जाएंगे, बट आप कॉपी पेन लेके ज़रूर बैठिए, क्योंकि हर किसी का समझने का तरीका अपना होता है, ठीक है। वो अपने ही हिसाब से उस चीज़ों को अपने माइंड में सेव सेव रखता है। उसके जो शॉर्टकट्स होते हैं वो उसके खुद के होते हैं, उसमें कोई जो टीचर है वो उसकी मदद नहीं करता है, उसमें उसके शॉर्टकट्स खुद के होते हैं कि वह किस तरीके से उसको याद रखता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज का लेसन, आज का टॉपिक, ठीक है। तो सिंचाई अभियांत्रिकी, irrigation engineering chapter number one, ये pdf नोट्स नंबर थ्री है ना। टॉपिक क्या है? Irrigation system. पहला जो लेसन है आपका वह है Irrigation सिस्टम। मेरा नाम हिमांशु वर्मा, ठीक है। चलिए बात करते हैं सब सरफेस Irrigation की, अधः स्थल सिंचाई। तो देखिए होता क्या है कि हम जो खेती करते हैं, तो जो खेती करते हैं उसमें हम अभी तक पढ़ रहे थे कि हम सरफेस पर पानी लगा रहे थे, पानी का फ्लो कर रहे थे, कूड़ सिंचाई कर रहे थे, फ्यूरो मेथड अपना रहे थे, फ्लो Irrigation कर रहे थे, है ना, ये सब कर रहे थे। लेकिन अब क्या आपने सुना है कि सिर्फ पौधों की जड़ों तक पानी पहुंचाइए, ऐसा भी सिंचाई होती है। अगर हम किसी सिंचाई में छिद्रित पाइप या परफोरेटेड पाइप से पौधों के जड़ों में ही पानी पहुंचा देते हैं या उसकी रूट जोन में पानी पहुंचा देते हैं, तो वह क्या कहलाता है? आपका सब सरफेस Irrigation कहलाता है। इसमें क्या करते हैं, पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर गहराई पर एक छिद्रित पाइप बिछा दिया जाता है और उस छिद्रित पाइप में एक पर्टिकुलर प्रेशर से पानी को डाला जाता है और पर्टिकुलर प्रेशर से जब पानी उसमें पड़ता है तो क्या होता है, वो पेड़ों की जड़ों में पहुंचता है और चूँकि जड़ों से ही पौधों को पानी चाहिए होता है तो उसका पूर्णतः विकास होने लगता है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। मैंने इसमें फिगर बना रखा है जिससे आपको आ, समझ में आ जाए और आ, मैं अभी आपको एक वीडियो के शॉर्ट वीडियो के माध्यम से बताने का प्रयास करूंगा जिससे आप ये समझ जाएं आधा स्थल सिंचाई क्या होती है। इम्पॉर्टेंट है, बच्चे कई बार इसको समझ नहीं पाते हैं, तो इसलिए मैंने उसका एक छोटा सा वीडियो बनाया है, वो मैं अभी आपको उसके बारे में भी बताऊंगा, चर्चा करूंगा। तो आधा स्थल सिंचाई में आप यहाँ पर देखिए, ये आपके ट्री लगे हुए हैं या पौधे हैं, क्रॉप देख लीजिए, हमने इसको पौधे की तरह बना रखा है, ठीक है। यह इसकी क्या है, रूट्स हैं, जड़ें हैं इसकी, ठीक है। और इन जड़ों में यहाँ पर फोर्टी फाइव टू सिक्सटी है ना सेंटीमीटर नीचे आपका परफोरेटेड पाइप पड़ा हुआ है और परफोरेटेड पाइप पड़े होने के साथ में यहाँ पर साइड में ये आपका मेन पाइप यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है। ये आपका मेन पाइप पड़ा हुआ है। इसी मेन पाइप से अगर पानी यहाँ पर फ्लो होगा तो पानी इधर भी जाएगा और पानी इधर भी जाएगा। यहाँ पर आगे चल के पानी बंद कर दीजिए तो क्या होगा, यहाँ परफोरेटेड पाइप से पानी जो नमी है वो जड़ों तक पहुँचने लगेगी और पेड़ जो है वो डेवलपमेंट होने लगा। यही इसका मेन मेथड है, है ना। तो मैंने इसका लेआउट बना रखा है, आप लेआउट देखिए पाइप का कैसा रहता है। तो लेआउट में आपका ये मेन पाइप है, मुख्य पाइप है, और ये साइड में छिद्रित पाइप है। इसी तरीके से ये आगे चला जाएगा और साइड में ऐसे पड़े रहेंगे पाइप, और इसी के पैरेलल और भी पाइप होंगे और पूरे खेत को कवर किए रहे होंगे। ठीक है, तो यह सब सब सरफेस Irrigation का क्या है, मेथड है, इसका लेआउट है, इसका तरीका है। इस तरीके से इसमें सिंचाई होती है। अब इसमें क्या करते हैं, चाहे जो ये मेन पाइप हैं ये स्टोन वेयर के हों, है ना, स्टोन वेयर मतलब, अ, मिट्टी के, कंचित मिट्टी के, ढलवा लोहे के भी हो सकते हैं, प्लास्टिक के भी हो सकते हैं छिद्रित पाइप, है ना। और कहीं पर खुले जोड़ों वाले खुले स्थान पर क्या होता है, टाइलें लगाई जाती हैं इन जगहों पर, ठीक है। और दूरी ऐसी रखी जाती है कि वो जो जड़ हैं उनकी नमी पूरी तरीके से उनको मिल सके, है ना, भूमि को नमी मिल सके पूरी तरीके से, ठीक है। और पाइपों में मैं जैसा कि मैंने आपको बराबर बता रहा हूँ कि जो जलदाब है उस पर निर्भर करती हैं, ठीक है। आधा स्थल सिंचाई जो है वह एक और चीज़ है, पानी अगर भाप बन के उड़ रहा है या बहुत ज़्यादा रिसन हो रहा है तो यह व्यर्थ नहीं जाता है। और दोमट मिट्टी, क्योंकि दोमट मिट्टी जो है वो बहुत सपोर्टिव होती है। किसके लिए सपोर्टिव होती है? वाटर के लिए, पानी को अपने अंदर रोक लेती है, इसीलिए दोमट मिट्टी में खेती बहुत अच्छे से की जा सकती है, ठीक है। तो उसके लिए यह जो है बहुत अच्छी है, बहुत उपयुक्त है, ठीक है। तो यह विधि बहुत प्रचलित है। और अब बात करते हैं कि इसके क्या-क्या गुण हैं, क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इसका जो प्रॉपर्टी है, इसका जो गुण है, तो इसके जो जल का उपयोग है वह पूरा पूरा पौधे को मिल जाता है, मैक्सिमम उसका फ़ायदा होता है, ठीक है, कहीं पर व्यर्थ नहीं होता है। तो वाष्पीकरण के कारण इसका जल जो है व्यर्थ नहीं होता। हाँ, थोड़ा बहुत रिसन जरूर होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद उपयुक्त सिंचाई, जितनी आपको सिंचाई करनी है उतना आपको पानी मिल जाना है। अत्यधिक सिंचाई ऐसा नहीं है कि पता चला आप ज़्यादा सिंचाई हो गई, फसल ख़राब हो गई, ठीक है। गूल और नालियाँ हमें बनानी नहीं पड़ती हैं, ठीक है। हमें ना तो गूल बनानी है ना हमें नालियाँ बनानी है। अब हमें मृदा जो है वो नरम रहती है, तो ऐसी जगहों पर हमें जब नरम मृदा होगी तो हमें जुताई नहीं करनी पड़ेगी। और ऐसी फसल भी इसमें उगा सकते हैं जिसमें बढ़िया तने हों, तने जो खाए जाते हैं, जैसे आलू हो गया, चुकंदर हो गया, है ना, शलजम हो गया। तो इस तरीके के कुछ फसलें हैं जो इसको हम उगा सकते हैं, मूंगफली हो गया, तो इससे उस, उस तरह की फसलों को उगाया भी जा सकता है, ठीक है। पानी की ड्यूटी मैक्सिमम रहती है, ठीक है। और खुली जो खेत है वो खुली सतह नालियाँ न होने से यांत्रिक खेती में कोई बाधा नहीं आती। आप आराम से, जो ग्राउंड में है तो आप आराम से इस पर विचरण कर सकते हैं, चल सकते हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं आती, कोई भी मशीन चलाने में दिक्कत नहीं आती है, है ना। निकाई नड़ाई किसी में दिक्कत नहीं आती, पाइप कटते फटते नहीं है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं दोष की। तो ये इसमें दोष तो नहीं है, आप ये कह सकते हैं कि हाँ चूँकि कॉस्टली है और किसान के पास भाई इंडिया में इतना ज़्यादा अमाउंट नहीं होता, इतना ज़्यादा पैसा नहीं होता, तो इसलिए उनको दिक्कत आती है। ठीक है, तो यह जो है एक महंगी विधि है। ठीक है, और इसमें व्यय खर्चा अधिक होता है, कुशल श्रमिक की आवश्यकता होती है, कभी-कभी पाइप अवरुद्ध हो जाते हैं, रुद्ध जाते हैं, चोक हो जाते हैं, तो उसमें भी सिंचाई व्यवस्था ठप पड़ जाती है, तो वहाँ भी थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है और इसमें एक टेक्नीशियन की भी आवश्यकता होती है। ठीक है, और सिंचाई का भान, यह बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें समझना बहुत आवश्यक है। क्या कि सिंचाई का भान मतलब आप जो है वो पता कैसे लगाएंगे कि पौधे को पानी चाहिए, है ना। वैसे ऊपर है तो आप मिट्टी देख के पता लगा लेते हैं कि भाई ज़मीन सूख गई है तो हमें पानी चाहिए। हाँ, नॉर्मल भाषा में जो देहात में बोलते हैं खेत सूख खेत सूखने लगा, उखड़ गया है खेत, है ना। तो लेकिन वैसे कैसे पता लगाएंगे, तो यह बहुत ज़रूरी है। पौधों की बढ़ोतरी देखकर ही कुछ दिन बाद सिंचाई की जानकारी इसमें कर ली जाती है। तो जो इसमें जो एग्रीकल्चर पर्सन है, जो फार्मर है, उसको बहुत सेंसिटिव होना पड़ता है और उसको इस टॉपिक के लिए, इस जो सिंचाई के लिए, इस प्रकार के मेथड के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होना चाहिए, है ना, वरना फिर वह अंदाज़ा नहीं लगा पाता है कि हमें उस सिंचाई कब करनी है। ठीक है, तो यह इसके कुछ दोष हैं। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ, एक शॉर्ट वीडियो दिखाता हूँ, जिससे आप यह समझ जाएंगे कि यह किस प्रकार वर्क करती है, यह सिंचाई किस प्रकार वर्क करती है।
सब सरफेस Irrigation में देखिए इस प्रकार से आप पाइप डालेंगे और पाइप में देख देख रहे होंगे आप कि जैसे देखिए पानी ऊपर को फ्लो हो रहा है, है ना, up साइड को। तो जिसमें क्या करते हैं, पाइप में जितना ज़्यादा प्रेशर होता है उतना पानी फ्लो ऊपर को करता है। अब प्रेशर इतना रखेंगे कि पाइप फटे भी नहीं, उस हिसाब से पाइप आपको पता चल जाएगा कितने प्रेशर वाला है। और आप इसमें फर्टिलाइजर का भी उपयोग कर सकते हैं या और सप्लीमेंट्री जो पौधों को चाहिए वो यूज कर सकते हैं। ठीक है।
तो इस प्रकार से आपने देखा होगा कि आप समझ गए होंगे वीडियो देखकर कि किस प्रकार से यह सिंचाई की जाती है, किस प्रकार से यह कार्य करती है। थोड़ी नई टेक्निक है, इसलिए इंडिया में बहुत अच्छे से इसका इस्तेमाल नहीं होता है, है ना। तो इस बारे में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि इंडिया में इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल अभी नहीं है, प्रचलन में नहीं है, लेकिन कुछ जगहों पर जहाँ किसान थोड़ा सक्षम है ये सब करने के में, तो वहाँ पर इस तरीके की खेती की जाती है, इस तरीके से खेती सिंचाई करके की जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं स्प्रिंकलिंग Irrigation की। यह थोड़ी फेमस है और इंडिया में इसका यूज भी होता है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, यह एक कृत्रिम वर्षा है, ठीक है। इसमें फसलों के ऊपर से पानी को वर्षा की भांति जो है वो छिड़का जाता है, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ और है, इसमें आधा स्थल से यह उत्तम तो हम नहीं कह सकते, बट बहुत प्रैक्टिकल है, ठीक है। प्रैक्टिकल इस पर्पज से कि इसमें पूरा कंट्रोल रहता है, हमें पानी का अंदाज़ा रहता है कब देना है, कितना देना है, ये सब चीज़ें। और एक चीज़, इसमें ना तो मेड़े बनाना है ना आपको नालियाँ बनाना है, ये सब चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ठीक है। अब जब खेत की ढाल बहुत ढील तीव्र हो, है ना, तब भी इस टाइप की सिंचाई करना के लिए संतोषजनक है, आप कर सकते हैं आराम से। ऊंचा नीचा खेत हो, उबड़ खाबड़ हो, अंडुलेटिंग एरिया हो, वहाँ भी कर सकते हैं। इसमें क्या है, आपका खेत होना चाहिए, ये आपका मान लीजिए खेत है और यहाँ पर आपके ओवरहेड टैंक होना चाहिए या आपका पाइप हो जिसमें आपका इतना प्रेशर जनरेट हो कि उस तरीके से स्प्रिंकल कर पाए। तो ओवरहेड टैंक होना चाहिए, ओवरहेड टैंक से आप पानी निकालिए और पानी निकाल कर पाइप बिछाइए, पाइप बिछा के यहाँ स्प्रिंकलर सिस्टम लगाइए और पूरे खेत में पानी दे दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से, और जो स्प्रिंकलर सिस्टम में उसमें नोजल्स होती हैं, नोजल के बारे में मैं अभी आपको नोजल्स दिखाऊंगा, नोजल किस तरीके से होती हैं। बुक में आपके जो फिगर बने हुए हैं उसमें आप नोजल को देख तो सकते हैं, लेकिन आप जो है जैसे नेचुरल देखते हैं उस तरीके से यहाँ देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ नोजल के बारे में। तो ये स्प्रिंकल नोजल इस प्रकार की होती है, यहाँ पर ये स्प्रिंग लगा होता है, ये स्प्रेडर लगा होता है, ये स्प्रिंग है यहाँ पर, ये स्प्रेडर लगा हुआ है, ये मूविंग रॉड है। ये क्या करती है, ये पानी की जो धार है यहाँ से जो निकलती है और इसको क्या करती है, ये जगह जगह काटती है। तो जिस तरीके से पूरे में रोटेशन में पानी फ्लो होता है, ठीक है। तो इस टाइप से नोजल आपके मार्केट में मिलती है और ये नोजल यहाँ से ये पाइप से कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो इस तरीके से ये आपके पाइप पड़े हुए हैं और यहाँ पर ये जो पाइप पड़े हुए हैं सारे, इसमें आपके यहाँ पर नोजल लगी हुई है, थोड़ा ऊपर का पाइप, उसके बाद नोजल, और इस तरह से लगातार आपके स्प्रिंकलिंग Irrigation से सिंचाई होती है। इसमें पौधों को जितना पानी चाहिए उतना मिल जाता है, हमें यह भी नहीं देखना पड़ता कि भाई पौधा कब सूख रहा है, हमें ये अंदाज़ा हो जाता है। जैसे सब सरफेस में था ये नहीं पता चलता था पानी कब लगाना है, तो वह दिक्कत यहाँ पर नहीं आती है, ठीक है। तो यहाँ मैंने एक सिंगल फेस दिखा रखा है, कैसे नोजल देखिए यहाँ पर ये नोजल, ये पानी निकल रहा है, जैसे मैंने नोजल आपको ऊपर दिखाई थी उसी तरीके की सेम नोजल है। यह आपका पाइप है, है ना, पाइप में, पाइप में हेड रहेगा, पानी रहेगा, और ये आपके नोजल का एक क्रॉस कट है, ये पानी को काटेंगे, पानी जब काटेंगे तो वो इधर से इधर मूव करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से पानी, वाटर जो है वो फ्लो होता है, ठीक है।
चलिए अब आगे बात करते हैं। अब इसमें क्या रहता है, 10 से 15 मीटर इसमें आपसी दूरी रखी जाती है, ठीक है। और स्प्रिंकलर में जैसे हम बागवानी कर रहे हैं, फल उद्यान कर रहे हैं, बागवानी मतलब आम के पेड़ की बात नहीं कर रहा है, जो छोटे-छोटे फल हैं जैसे सेब के बगीचे हैं, ठीक है, या मौसमी है, ठीक, इस तरह छोटे-छोटे जो झाड़ी वाले वृक्ष होते हैं उस तरीके की, या छोटी-छोटी जो सब्जियां होती हैं, है ना, जिनके वृक्ष बहुत ऊंचे ना हों, पौधे बहुत ऊंचे ना हों, उनमें इनकी खेती की जाती है। जो फसलें ज़्यादा पानी मांगती हैं उनमें इनका कभी भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, इस सिंचाई उनके लिए लाभप्रद नहीं है। दलहनी फसलों के लिए बहुत लाभप्रद है, ठीक है। चावल, जूट, इन सब खेतों में नहीं यूज की जाती है। अब छिड़काव सिंचाई के कुछ घटक हैं, कुछ पार्ट हैं। तो जलदाब जनन इकाई, इसमें क्या होता है कि जो आपका प्रेशर आ रहा है, जो आपका पानी आ रहा है, चाहे वो थ्रू ग्रेविटेशनल आ रहा हो या थ्रू जो है आपका जो आपने वाटर टैंक लगा रखा है, रिजर्वायर लगा रखा है, उससे आ रहा हो, तो उसमें आपका प्रेशर जनरेटिंग यूनिट होती है जो बहुत ज़्यादा प्रेशर जनरेट करती है, जिससे बौछार बनाई जा सके, ठीक है। वाटर कैरियर यूनिट, जो पाइप होते हैं उनको किस में लाया जाता है, वाटर कैरियर यूनिट में। यह आपके प्लास्टिक के होते हैं, लोहे के भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद वाटर डिलीवरी यूनिट जो पानी को बाहर निकालती है, जो आपके नोजल और पाइप है, और नोजल के पार्ट होते हैं, इसको ये रेंज बोलते हैं। ये आपका ट्रेजेक्टरी एंगल होता है, ये इम्पैक्ट आर्म होती है जो पानी से टकराती है, ये स्प्रेडर नोजल है और ये आपका बियरिंग है, ठीक है। तो इस तरीके से नोजल के आप पार्ट भी समझा सकते हैं अगर आपका नोजल का पार्ट आपसे पेपर में पूछने को आए तो, ठीक है। अब बात करते हैं जल दाब इकाई की। तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है, पंप या बूस्टर होते हैं जो पानी की स्पीड को बढ़ाते हैं, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल और टरबाइन पंप होते हैं। बूस्टर मतलब जो पानी की स्पीड को बढ़ाएं या प्रेशर को बढ़ाएं, ठीक है। स्पीड बढ़ेगा तो वहाँ पर प्रेशर अपने आप इंक्रीज हो जाएगा। फिर जलवाहक इकाई, जैसा मैंने बताया, चाहे वो मेटल के हों या प्लास्टिक के हों, आप डाल सकते हैं पाइप। उसके बाद ये बूंद बूंद टपकन सिंचाई, बात करते हैं बूंद बूंद टपकन सिंचाई, यह क्या है, ड्रिप Irrigation क्या है, ट्रिकलिंग Irrigation क्या है। देखिए अभी हमने सब सरफेस Irrigation पढ़ी थी, सब सरफेस Irrigation में ही बूंद बूंद टपकन सिंचाई के बारे में चर्चा है, यह उससे थोड़ी सी अलग है। सब सरफेस Irrigation में आप बॉटम में डाल रहे थे पाइप, यहाँ बॉटम में नहीं डालेंगे, यहाँ उसके टॉप पे डालेंगे सॉइल की, ठीक है। तो मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पर। तो ये देखिए ड्रिप Irrigation में क्या होता है कि आपकी यहाँ पर आपका ये फसल है, ये आपकी फसल है, ठीक है। और इस फसल में आपके क्या है, यह पाइप पड़े हुए हैं और ये पाइप आपके जो फसल है उस फसल के एकदम पैरेलल पड़े हुए हैं और इनमें टैब लगे हुए हैं साइड्स में, और उन टैब से फसलों के पानी को बूंद बूंद के रूप में पानी प्राप्त होता है, ठीक है। तो इस टाइप से भी खेती जो सिंचाई है वह की जाती है। इस टाइप से करने वाली सिंचाई का जो मेथड है उसको क्या बोलते हैं, ड्रिप Irrigation. इसमें जो एफिशिएंसी है वह बहुत ज़्यादा होती है, फसलों को एग्जैक्ट उतना ही पानी मिलता है, बिल्कुल भी नुकसान नहीं होता है। यह पूरा सिस्टम है। देखिए मैं इसके बारे में पूरी तरीके से बताता हूँ मैं आपको। तो यहाँ देखिए सोर्स है, यहाँ पर जो पानी का, चाहे नदी हो, नहर हो, कैनाल हो, ठीक है। तो यह सोर्स है। सोर्स के बाद यहाँ पाइप लगा हुआ है, पाइप के बाद यह आपका पॉन्ड है, पॉन्ड में पानी भरा, उसके बाद यहाँ पंप लगा हुआ है, पंप के बाद यह वाल्व लगे हुए हैं, वाल्व में पानी गया, उसके बाद यहाँ पे सैंड अलग हो जाएगी, ठीक है, सैंड अपना अलग चली जाएगी, उसके बाद सीधे वेंचुरी इंजेक्टर में जाएगी, फिर वेंचुरी इंजेक्टर के बाद में ये आपका क्या है, जो प्रेशर इंक्रीज करता है, बूस्टर है, और बूस्टर के बाद फिर पाइप में आएगा, पाइप के बाद ये पूरी मेन लाइन पड़ी है, ये आपके पौधे लगे हैं, इन पौधों में एक ये आपका पाइप गया, उसके बाद लेटरल पाइप्स डाले गए, ठीक है। और यहाँ पर एंड में सब में क्या लगे हुए हैं, कैप लगे हुए हैं, और यह पूरी तरीके से बंद कर दिए गए हैं, ठीक है। तो यह जो एंड कैप लगे हुए हैं ये पूरी तरीके से यहाँ पर बंद हैं, ठीक है। और ये जो साइड में यहाँ पर है, यहाँ पर ड्रिपर लगा हुआ है। ड्रिपर कैसा होता है वो मैं बता देता हूँ। देखिए ऐसा होता है ड्रिपर, ये छोटे से पॉइंट होता है और इसके ऊपर ऐसे हल्की सी टोटी और यहाँ पर एक कैप लगी हुई होती है। जब हम इसको खोलेंगे तो पानी पौधे को मिल जाएगा, बंद कर देंगे टैप को तो पानी आपका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो कंट्रोलिंग पूरी अपने हाथ में होती है, पानी जितना हमें चाहिए उतना, जितना सॉरी पौधों को चाहिए उतना पानी दे दिया जाता है, ठीक है। तो इस विधि में पानी का बिल्कुल लॉस नहीं होता है कहीं पर भी, और यह विधि सबसे उत्तम है। 90% एफिशिएंसी ड्रिप Irrigation में मिलती है, ठीक है। तो इसमें जड़ों तक पानी पहुंचा दिया जाता है, ठीक है। इसमें इसके कुछ घटक हैं जिसमें वेंचुरी पंप है, रेगुलेटर है जो पानी को कंट्रोल करता है, उत्सर्जक है जो एमीटर है, ठीक है। संरचना के बारे में बात करते हैं तो वेंचुरी पंप, रेगुलेटर, एमीटर्स, ठीक है। टपकन सिंचाई प्रणाली में जो प्रवाह होता है वो 2 से 10 लीटर प्रति घंटा के हिसाब से, और पानी का जो हेड होता है वो कितना होता है, 5 से 7 मीटर, ठीक है। मुख्य पाइप जो है यह आपको डाटा याद रखना पड़ेगा, पेपर में भी लिखना पड़ेगा। मुख्य पाइप का जो डायमीटर होता है वो कितना होता है, 40 से 70, और जो सब मेन पाइप होते हैं वो 25 से 40, और जो लेटरल होते हैं वो क्या, 10 से 15। मुख्य ऐसा था, उसके बाद ये गया, ये सब मेन था, उसके बाद फिर उसमें छोटे-छोटे लेटरल पड़े हुए थे। तो ये ध्यान रखिएगा कौन सा पाइप कौन सा है, ठीक है।
उसके बाद बात करते हैं, अब तुलना की बात करते हैं, तो अलग-अलग तुलना कर लेते हैं। मैंने इनको एक पॉइंट में लिख रखा है, पहले कि एक के बारे में लिख रखा है, फिर दूसरे के बारे में लिख रखा है। तो पहले बात करते हैं कि छिड़काव और टपकन सिंचाई के बीच में तुलना है ना। तो स्प्रिंकलन और टपकन के बीच में क्या तुलना होती है, तो पूरे खेत में समान रूप से पानी छिड़का जाता है, किसमें, स्प्रिंकल में, ठीक है, और फ्लो Irrigation से बेहतर है, ठीक है। हम, आ, ये सारी सिंचाई फ्लो Irrigation से बेहतर हैं। सिंचाई तीन से छः दिन के अंतराल पर आप कर सकते हैं, पौधों को पानी दे सकते हैं। बड़ी मात्रा में पानी छिड़का जाता है तो खेत में वर्षा में पानी तो बड़ी मात्रा में छिड़का जाता है तो अपव्यय होता है, ठीक है। इसमें श्रम कम लगता है और गेट वाल खोल देने के बाद खेत में पूरी तरीके से पानी पहुँच जाता है। अब एक चीज़ और है, इसमें पानी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लगती है और <clears throat> जो प्रवाह सिंचाई की तुलना में अगर उनसे प्रवाह सिंचाई से कंपेयर करें तो उससे जो है तीस से पचास परसेंट जल जो है वह कम लगता है, ठीक है। सिंचाई जो पहाड़ी क्षेत्र में यह संतोषजनक रहती है, लेकिन जो आपकी सैंडी सॉइल है वहाँ पर यह स्प्रिंकलिंग Irrigation ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। दोमट मिट्टी में बहुत अच्छे से आप इसकी छिड़काई सिंचाई कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था दलहनी फसलों में, तेली फसलों में और आलू आलू की खेती में आप इसकी सिंचाई अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं टपकन सिंचाई में। इसमें जड़ों को पानी देना होता है, जितना ज़रूरत है उतना ही पानी दिया जाता है, ठीक है। पूरी जो बूंद है, बूंद पानी की है वह भूमि में पहुँच जाता है, ठीक है। तो इसमें पानी का अपव्यय नहीं होता है, श्रम मेहनत बहुत अधिक लगती है, खर्चा भी बहुत अधिक लगता है इसमें, लेकिन पानी की जो खपत है उसको चालीस, उसमें तीस से पचास, इसमें चालीस से सत्तर परसेंट तक खपत को कम किया जा सकता है, ठीक है। टपकन पाइप में मीटर डाले जा सकते हैं, ठीक है। यह सिंचाई खुली खुली बुवाई तथा वाइड स्पेस क्रॉप के लिए उपयुक्त है, ठीक है। इस सिंचाई में की दक्षता जो है वो पैंसठ परसेंट आकी गई है। टपकन सिंचाई में फलदार अंगूर, वृक्ष या सब्जियों, पुष्पों की खेती उत्तम रहती है। जो आपके स्ट्रॉबेरी और ये आजकल सबकी खेती हो रही है, इसमें आपके टपकन सिंचाई बहुत उत्तम है और इस सिंचाई की जो दक्षता है वो कितनी होती है, नब्बे परसेंट, ठीक है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर ये जो सिक्सटी फाइव परसेंट है यह एवरेज वैल्यू है और ये जो नब्बे परसेंट है यह है उसकी मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। उसके बाद बात करते हैं फ्लो Irrigation. फ्लो Irrigation में आपका जल कंट्रोल बहुत कठिन पड़ता है, सिंचाई का स्तर कुछ ऊंचा पोर्शन है तो आपका सूखा रह जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इकोनॉमिक जो है वो है क्योंकि सस्ती सिंचाई है, ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, लेकिन वाटर का लॉस बहुत होता है और वाटर चूँकि हमारे लिए बहुत अनमोल है, ठीक है। मेंटेनेंस की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती, कोई वैसा खर्चा इसमें नहीं लगता, ठीक है। और जलग्रहण होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है और इससे मच्छर वच्छर भी फैलने की संभावना रहती है और दक्षता में यह बहुत सामान्य विधि है, ठीक है। अब बात करते हैं स्प्रिंकल Irrigation की।
स्प्रिंकल Irrigation में उतनी मात्रा छिड़की जाती है, ठीक है, उबड़ खाबड़ भूमि है समान ढंग से, ठीक है, संचालन इसका कठिन है, पाइपों में पानी भेजना पड़ता है, जैसा मैंने पहले बताया था। तो कंपेरिजन जो है दोनों में है, स्प्रिंकल और उसमें, तो इसलिए मैं दोनों के बारे में बता देता हूँ। पाइप चोक हो जाते हैं, जलग्रस्तता इसमें नहीं हो पाती, ठीक है। एक और चीज़ है जो स्प्रिंकल में जुताई बुआई में दिक्कत आती है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। पाइपों के जल में आवश्यक उर्वरक मिला देने से अलग-अलग डालना नहीं पड़ता है। यह इसका दो फायदे हैं। देखिए, जब हम उर्वरक डालते हैं तो स्प्रिंकल में उर्वरक हम डाल सकते हैं। उसी तरीके से मैंने सब सरफेस में बताया था, जो भी आपको इंग्रेडिएंट चाहिए आप पानी में डाल दीजिए और आपके पौधों तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन दोनों में तुलना कर सकते हैं, इन चारों में, तीनों में, ठीक है। फ्लो Irrigation और आपका ड्रिप Irrigation और आपका स्प्रिंकल Irrigation. चाहे ड्रिप और फ्लो की पूछे तब आप उनके बारे में बता दीजिए, स्प्रिंकल और फ्लो की पूछे तो बता दीजिए, और ड्रिप और स्प्रिंकल की पूछे तो बता दीजिए। इसलिए मैंने आपको सारी चीज़ें बिना किसी टॉपिक छुड़वाए आपको सारी चीज़ें बताई हैं। तो आज के कुछ प्रश्न हैं। टपकन सिंचाई पर विस्तार से विवरण दीजिए, लिखिए। छिड़काव नोजल का सचित्र वर्णन के उसके पार्ट्स पर चर्चा कीजिए, अंगों पर। अप्रवाह सिंचाई और छिड़काव सिंचाई में अंतर स्पष्ट करें। ड्रिप सिंचाई, ड्रिप सिंचाई में पानी का शीर्ष क्या होता है, ठीक है। इनमें से किस प्रकार के माध्यम में खेत जो है वो एक से पाँच, एक बटे पाँच से लेकर एक दो बटे भाग तक गीला होता है। सर्वाधिक दक्षता किस प्रकार की सिंचाई में होती है, इनके आपके जवाब आंसर देने हैं, ठीक है। मैं आ, कल के आपको आंसर बता देता हूँ, तो बता देता हूँ कल के आंसर। भारत में ट्यूबवेल की सिंचाई का प्रतिशत कितना है, तो यह आपका 46% है। यह क्वेश्चन दोबारा मैंने डाल दिया है चूँकि इम्पोर्टेंट था तो इसलिए मैंने बार बार फिर से पूछ लिया है। तो निम्न में किस प्रकार के माध्यम में खेत का सिर्फ एक बटे पाँच से लेकर एक बटे दो भाग ही गीला होता है, तो वह कौन सा मेथड है, तो वह है फ्यूरो मेथड, है ना, कुंड विधि जो आलू की खेती में यूज करते हैं। मुक्त विधि में खेत की ढाल कितनी रखी जाती है, तो वह सौ से एक रखी जाती है। बाकी सारे आंसर इनके गलत हैं, यही तीन आंसर इसके सही हैं। तो आप लोगों ने जो भी आंसर दिए कमेंट बॉक्स में दिए हैं थे वह आप उनको चेक कर लीजिए, ठीक है। और आज के प्रश्नों के उत्तर दे दीजिए, जिसमें एक प्रश्न जो मैंने पहले ही आपका डिस्क्लोज कर दिया उसको डबल कर दिया है, क्योंकि इम्पोर्टेंट है, आदमी के मन में बना रहना चाहिए। हमारा मेन एम है कि आपको क्वेश्चंस याद रहें, समझ में आए, ठीक है।
तो आप लोग जो है वो जो आज क्वेश्चन दिए हैं उसके आप आंसर लिखिएगा। ऑप्शन क्वेश्चन जो हैं वो आप कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में यूट्यूब के। और अब ये पहला आपका लेसन पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। सेकेंड लेसन जिसका नाम है रेनफॉल एंड रन ऑफ, यह भी काफ़ी बड़ा चैप्टर और इम्पोर्टेंट चैप्टर है। इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत विस्तार से उस पर चर्चा करूंगा, पढ़ाऊंगा। आप लोग पूरा वीडियो बहुत अच्छी तरीके से देखिए, है ना, अपने फ्रेंड्स को भेजिए लेक्चर, उनको देखने के लिए कहिए, ठीक है। क्योंकि आप अगर थोड़ा-थोड़ा पढ़ते हैं, थोड़ा-थोड़ा पढ़िए, पढ़ेंगे तो क्या होगा, बोझ भी नहीं होगा। अलग-अलग फैकल्टी का थोड़ा-थोड़ा लेक्चर तैयार करेंगे तो बोझ भी नहीं होगा और उसकी मेमोरी जो है वो स्ट्रांग रहेगी, आपके मेमोराइज हो जाएंगे सब्जेक्ट। क्या होता है जब बच्चा एग्ज़ाम में बैठता है तो वह सोचता है हम एक दिन में पढ़ लेंगे। ज़रूर आप पढ़ लेंगे एक दिन में, बट एक दिन में पढ़ा हुआ जाके आप एग्ज़ाम में तो एक बार को लिख भी देंगे उल्टा सीधा, लेकिन आगे इन फ्यूचर कभी आप उसको समझ नहीं पाएंगे, ना उसको याद रख पाएंगे। तो मुझे आशा है कि आप यह वीडियो बहुत अच्छी तरीके से देखेंगे। प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और यह जो लेक्चर है यह अपने छात्र साथियों तक जो है पहुंचाने का प्रयास करें, क्योंकि हमारा उद्देश्य यह है कि इस कोरोना काल में सबको नोट्स मिल जाएं। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं इस लेक्चर के बाद अभी पिछले दो वीडियो के आपको नोट्स नहीं दिए थे, वह इसीलिए नहीं दिए थे कि पूरे लेसन के नोट्स मैं एक साथ आपको प्रोवाइड करूंगा, जो कि मैं अब आपको प्रोवाइड करने वाला हूं, ठीक है। तो thanks you, thanks for watching, धन्यवाद।